लड़का 5 लाख रुपए कमाता है, बहुत अच्छा रिष्टा है साब आप लेकर आए हैं तो अच्छा ही होगा ना आप तो ज्यादा ही तारिफ कर रहे हैं वो देखिए, लड़की भी आ गई कैसी लगी? ये मुझे बहुत पसंद है जी नहीं मुझे बात करनी है हा JENN कुरणे नहीं मेरा बेटा आच आच अच शादी तो लड़की करेley ना वह बात करें बहतर है हां tobacco क्योंसे बात करनी है किसलिए जीश्चा हिए दीदी की पसंद मुझे अच्छा तो दीदी बात बात करेंगे नाम दुर्गा देवी डेट ऑफ वर्थ मां का डेट ऑफ बर्थ 15 मार्च 1906 पापा का नम बुर्शोत्तम डेट ऑफ बर्थ 15 मार्च 1924 गर्ल्फ्रेंड नहीं है जी मैं बॉइफ्रेंड की बात नहीं कर रहा हूं अनुश्या डेट ऑफ वर्थ दो फरवरी 1990 ठीक है दीदी इ सब के डेट ऑफ याद है इसका मतलब है कि यह तुमारी मैरेज अन्वरसरी तुमारा बिना भूले तुम्हें विश्च करेगा दिखो बात यह है दोस्त के लड़कियों को प्रॉपर्टी से फर्क नहीं पड़ता पर लड़का मैरेज अन्वरसरी भूल जाए या बर्द्य आपके भाईया ने पूरी पिक्चर दिखा दि मुझे क्या अब्जिक्शन होगा तो मुझे भी कोई अब्जिक्शन नहीं है कि देख भाई तुझे अंदाजा बें कि मैं अपनी बहन से कितना प्यार करता हूं बहुत प्यार से पाला है उसकी आखों में कभी आँसु नहीं देख सकता मेरी बहन मेरी चान है अगर ऐसा हुआ कि तुमने शादी के बाद मेरी बहन को तंग करने की कोशिश की तो फिर मै यह और चपके पील वेड़ी यह संदी की तो आजल ड dinero बगाया वर लोग जाते जाते आथे आप किया बात कर रहे थे हैं लेकिन वो फ्लैट तुमने अपने लिए खरीदा है ना मा दीदी पहले है फ्लैट का क्या है बाद में खरीद लेंगे तीन चार दिन में मुझे जॉब मिल जाएगी तेर सारे पैसे कमाऊँगा और पर एक बड़ा सा फ्लैट ले लूँगा जल्दी से शादी करके भगाई है इसे पुरी जायदात भांग रही है बहुत ही अच्छी रंगूली बनाई है नमस्ते आंटी नमस्ते बेटी पहले कभी नहीं देखा है हम यहां नए नए रहने आये हैं तुमने जो रंगूली बनाई है बहुत ही सुन्दर है थांस आंटी चलती हूं मैं हां दीदी कॉफी दो ना आंटी अरे बेटी सत्यनारैन भगवान के घर में पूजा हुई थी उसका प्रसाद लाई हूं अच्छा अच्छा दिदी कॉफी मेरा बेटा है ना उसे उठते ही गर्मा-गरम कॉफी चाहिए तुम पिए गी कॉफी नहीं बेटी जल्दी सबने भाई को कॉफी दे दे मां आज आप दे दू ना मैं दे दू अरे उठते ही उसे तेरी शकल देखने की आदत है मेरी नहीं मेरी बेटी है ना, वो मुझसे बहुत प्यार करती है, कुकर की सीठी बज रही है, मैं अब ही आती हूँ, अरे दिदी, कॉफी लाओ ना, बेटी, अगर बुरा ना मानो, तो मेरे बेटे को ये कॉफी दे कर आओगी, क्या है कि मैं सबजी बना रही हूँ, वो कहीं जलना जाए, इसलिए, ठीक है आंटी, दे कर आओ बेटी, कमरा उधर है, यहां से जाओ, कॉफी, तुम को आओ, नहीं नहीं तुम्हारी पडोसन बनी हूँ, मेरे घर में क्यों आई हूँ, कॉफी देने के लिए आई हूँ, सुबहे पडोसियों को कॉफी देना तुम्हारी आदा थे क्या, नहीं बाबा, तुम्हारी मा ने कहा था इसलिए, ठीक है लाओ, इसे सर पर किया है नारियल वाला हेलमेट है तुम्हारा नाम क्या है मैं चलती हूं नौम बता अबना चलिए कितनी बार गुमने आ दीदी 108 पर दुखने लग जाएगा कोई बात नहीं घर में बाम है उसे लगाले न ठीक हो जाएगा चक्कर आने लगेंगे आंखें बंद करके गुम अपिसुरिए मैं क्यों करूं अरे मैंने मन्नत कुमने के लिए नहीं मांगी है मननत कुम और गुंमी मैंowment मिशाजीए क्यों अपने प्यारी दिदी के लिए ये है यह तमितना म्हें कर सकते हो ने कर सकता चलो गुतो नगा छालो ओना.. ठीक है ठीक है जा तु रहा चार्बे नीचे तरवाँगा वह बात में देखेंगे पहले तुम घुमना सुरू करो यह ले अब 108 भार घुमना पड़ेगा क्यों रुक है कौन है यह वह सुबह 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 कॉफी देने यह यह वह यह सुबह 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 यह घर आए थी ना इसकी वज़े से आज माने मुझे बहुत डांट लगाई देखो सरा कैसे पुझा कर रही है अब भाई दीदी तुम ऐसे ही लड़की ढूंड कर शादी करना तुझे क्या हो गया है दीदी उससे देखो वह हमारी तरह टाइम पास के लिए पूझा नहीं कर रही है दिल से पूझा कर रही है देखो इसकी पूझा भगति मुझे लगता है यह बहुत संसकारी लड़की है ना इसलिए तो मैं ऐसी लड़की ढूंड़ो तो क्यों ना इसी लड़की से शादी कर लो मुझे भी आइडिया अच्छा लगा भाई तो ठीक है आपे ट्राइक करता हूं अलो सब्सक्राइब नाम बता ही चलिए अरे हांस क्यों रही हो नाम तो बताओ मैं चलती हूं न बताओंगी मैंने पोचा भी नहीं मैंने तुम्हारा नाम दिया है पड़ός की कॉफी गर्ल मुझे यह पसंद मुझे क्या लेना देना मुझे पसंदेना ये काफी है यह क्या बात हुई मुझे बुला रहे हो और कह रहो कि मुझसे कोई लेना देना नहीं इतनी बड़े-ब पूझा देखना ग्रणा के सब्सक्राइब talks सब्सक्राइब क्या बात फिर शुरी सबंदीर करना फिर उसके बाद उसके बात बहुत उसके गर्लोग कोई अवसप्र ट्रकॉड क्या पाल तु सवाल मत करो खुद से प्यार हो तो ऐसे सवाल मत करना अब काम करो तुम मेरे सवाल के जवाब दो ये बताओ तुम्हारा रेलेश्णिशिब स्टेट्स क्या है मेरा बॉइफेन है तो से छोड़ दो मैं मजाग करो तो कहते हो कि तुम मुझे मारोगी मैंने कहा म खोड़ दो कि अधर करते हो तुम गया लड़कियों से ईसे ही बाते करते हो यहीं मेरे यही मेरा अदतन हरा जांगी कोई मेरे पैसंदैब लिए नहीं दून गजरदी दो नहीं दूनिंगी दो में प्रहला दुन गइंज क excited सॉरी उते काफी गर्ल्ण तुम यह थैं मैं जो कमेंच जुन किया है जॉस्त अभ्ला दिन यह घर नहीं ऑफिस मतलब बाहर कर सकते हैं ना मेरी बात तो तो क्या चुप-चुप मेरे साथ चलो मेरे क्या ने लेकिन किसी ने देख लिया तो क्या सोची गां मेरा दिमाग खराब हो रहा है कि मैं कहां बज गया मैं सरदबादू यह तो WWE देख रही है तुम आओ वहां क्यों कडियों अंदर आओ वो कल्मा ने प्रशाद का बरतन दिया था वो मां वो पड़ोस वाली प्रशाद का बरतन लेने आई है वो ले आएंगी तुम आओ बैट जाओ अच्छा तुमने मेरे भाई के आफिस में जॉइनिंग किया है नहीं तुम्हारे भाई ने मेरे आफिस जॉइन किया है बiovाई यह सिर्फ देखनी में पुंडे ज़सा लगता है लेकिन है बहुत भोला-बाला हां पता है मुझे यह बहुत भोला-बाला है और इतना भोला-बाला है कि सामने दीदी बेटिये फिर वी उनके सामने लड़क वहां इन्हें दूर बैठके क्यों यहां पास में आके बिंदा साख मारो ना है ना यह सच में इसकी तीदी है यहां कैसा लड़का है यह यह लो बेटी प्रसाद कबरता है थाइंस आंटी जल्दी लाने के लिए अगर आप देर कर देती तो मैं पागल हो जाती है मैं चलती तू भी ना अच्छा ऐसा अरे ऐसा कुछ नहीं है ठीक है बेंजी लक्षमी इंगेजमेंट फिक्स कर दी ऐसा क्या यह तो बहुत खुशी की बात है आने वादे गुरु वारतों पिता जी अब वालेट में तो पैसे है नहीं बेटी चाहो तो डेबिट कार्ट से खरिदो पिता जी क्रेडिट कार्ट की लिमिट खतम हो चुकिए बेटी चाहो तो डेबिट कार्ट यूज करने यह आखरी के हजार रुपे बचे है मेरे पास अब चलो यहां से ठीक है पिता जी घर जाने से पहले साही बाबा के मंदिर चलते हैं दर्शन करने कर दो कि आपकी आवाज नहीं हा रही है अलो क्या डैट आप लोग कार में बैठे में अभी आता हूं जल्दी आना बैटा ओके डैड है ठीक है अरे जोर से बलो यार आवाज नहीं आ रहे है प्रिक दो प्रिक तरिक फड़ते हैं सर जोरा सेवालाUP साही यार Beautiful इर बासता है ख़र लोरा स करे लinging लाजरiane टर खमकर शनայ सिर्ड़ती वां हां यारbert अड़tal कर द才 का अन समय 오 Natomiast कर दो और इन ऍहींण का प्रूद से वह निए क्यों बड़्म कि वह को कि अाल explains समय जा सितो का रभा कि मी ठी है हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 है आया घुटा, इसा इसा दोनामीं में उआ हुआ है दिदी, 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 आफेकर को दिदी तुम फिक्रे मत करो में निपे हॉस्पिर ले चलता हूं मौ तरदो रहा है दर दो रहा है कि दाजी का है, मा का है, तुम ठीको ना तुम ठीको ना तुम ठीक दीवी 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 बेटी सामने वारे लड़के को नास्ता दिया क्या नहीं मा एक बर उससे मिलतो लो बहुत बुरा हुआ उसके परिवार के साथ ठीक है मा जब जाओगी तो बता दे ना उसके लिए नास्ता दे दूंगी तुम्हें ठीक है मा सुनिये कोई है वो बिजारा बहुत दुखी होग क्या वा कॉफी गर्ल्स टिफिन क्या सभी टाम पर लाई हो ऐसे क्या देख रहे हूं कुछ नहीं कोई बात तो है तुम्हारे माप नहीं रहे तुम्हें इस बात का दुख नहीं है है ना लेकिन तुम्हें देखके तो ऐसा नहीं लग रहा है और दोख को बाहर दिखाना ज्रूरिम है क्या हाँ दुख है यहां है जल रहा है और आ वो बाहर आएगा उस दिन बाहर आएगा जिस दिन वो बयान्गने वाला पकड़ा जाएगा देखना झाल्स spectrum और अंसे ब्याहरे वह oxygen या फिर कोई गली के गुट्टे हो कुछ भी हो तुम्हें क्या जैसे चुहा पकड़ने के लिए दाना डालते हैं जाल बिछा कर पंची पकड़ते हैं वैसे ही मैं उन सब को पकड़ूँगा और साई बाबा के मंदिर पर ले आकर बॉंग सुड़ा दूँ सुनो तुम नॉमल बात करोगे तुम मुझे नॉमल लगोगे पर ऐसी बाते करोगे तो मैं तुम्हें पागली समझूंगी मैंने सोचा तुम दुखी होगे तो तुम्हें नाश्ता देने आ गई तुम तोल्टा मुझे शौक दे रहे हो मार डालूँगा खतम कर दूँगा मै चलती हो ला मुआफजी की रूपे सटकार आपको एक लाख रूपे दे रही है इससे क्या आप खुश है? खुशी कहां की खुशी है और कैसी खुशी है शरीर बुढ़ा हो गया आथों में ताकत नहीं पेट बरने के लिए भी दूसरे पर निर्वर रहना पड़ता है और हमारे घर का एक ही सहारा था वो भी अपाही जोकर मेरी आखों के सामने पड़ा रहता है इस बुढ़ाबे में जिसका एक लौता बेटा ऐसी हालत में हो उसके क्या दशाओं की बताओ मेरा सहारा बनने वाला मेरा बेटा आज दूसरे के सारे जिस्ता रहने पर मचूरे यह देखकर किसे खुशी होगी बाबू आज घर की जिम्मेदारी मेरे बेटे की जगा मेरी बहु उठा रही है बच्चे हसना खेलना भूल गए है बहु के चेहरे से मुस्कान चली गए एक लोड़ा बेटा मुर्दे की तरह बड़ा है किस बाद की खुशी होगी मुझे मेरे बेटे के बदले मुझे दो लाख रुपए मिल रहे है उससे हमारे सिंद्धी की तो नहीं गुजर जाएगी तो देखा आपने बॉम ब्लास्ट में मारे गए लोगों के परिवार का हाल कैमेरा मैं प्रकाश के साथ साई 10 टीवी करने प्रकाश के बदले में प्रकाश पुलिस ने पहचान लिया है आरोपियों ने ये बॉम ब्लास्ट मोबाइल के जरिये ऑपरेट किया था ये लोग एक सब्दा पहले शहर में आ गये थे और यूज मी लॉज में है रहे हुए थे ये बात हमें सुत्रों से पता चली है अब हम आपको यूज मी लॉज लेके चल यूज में ठेरे हुए थे यही वो लॉज जिसका टेरिस्ट ने यूज किया था देखें अच्छी तरह से देखें यही है यूज मी लॉज हम उसके और से बात करने की कोशिश करें हम से सवाल करेंगे यही है यही है यूजपी लोज के ओनार बोलिए आपको बोलना होगा देखिए यह वही ओनार है बोलिए अपको नहीं रहने के लिए दीती क्या आपने हां दीती मुझे बहुत अच्छा लग रहा है और क्या कहूं मैं वो लोग टेरिरिस्ट का बोर्ड ल देखिए अच्छी तरह से देखिए एक जिम्मेदार नागरिक कैसी बाता कर रहा है बताईए बताईए इसकी इस हरकत के लिए क्या सलूप करना चाहिए इसके साथ बताईए बताईए आप लोग चुप क्यों है आप तबी लोग बोलेंगे तो इक तो क्या बताईएंगे अगर मैं दो मिनट चूप रहा तो तुमें इन सब को मैं उनका लीडर हूँ यह बता दोगे देखिए जो कुछ भी हो उसके लिए मुझे भी बहुत दुख है अगर मैं जानता कि वह टेरिजिस्टन तो मैं अपना कमरा उने ने देता जोटो तुम यूसमी लॉच में काम करते होगे मुझसे मत पूछे मैं किसी को नहीं जानता है तुम्हारे घर में और कौन कोन है छोटो डरो मत छोटो बताओ ना मैं बहन और माबाप कल तक तो मेरे साथ भी सब थे मॉम डैड दिवी सब लोग लेकिन तीन दिन पहले सट्टनली सब छोड कर चलें। मुझे ऐसे मत देख पशीं मैं जानता हूं तुम्हारा परिवार तुम्हारे साथ है पर मैं उन्हें नहीं जानता नहीं मैंने एट जिन्मौन ने मेरा परिवार मुझसे होगत तुम बहुत लखी हो छोटू, अपने परिवार का ख्याल रखता है, भाई, हाँ छोटू, भाई न्यूज में जैसे पता है कि छे लोग थे, लेकिन वो दो लोग थे, दिन में वो बाहर नहीं आते है थे, और रात में बाहर जाते थे हुआ, मगर उनसे मिलने दो लोग आते थे, कौन है वो, नाम के वरका, एक का नाम पपू था, और दूसरे का नहीं पर था, वो दिखते केसे हैं, दिखने में ऐसे कुछ खास नहीं थे, हम जैसे ही लोग थे वो, आप क्यो उमर के थे, वो लोग कहां से आते जानते हैं, आप कहां जा आपको बताया हो, किसी को मत बताना, किसी को नहीं बताऊंगा, अपनी फैमली का ख्याल रख रहा है, ठीक है, टोटल चार लोग, उसमें से दो यहां के लोकल है, और दो बाहर के, उसमें से एक का नाम है पपू, और मुझे ढोड़ना है इस पपू को, कहां मिलेगा यह पपू, कहां मिलेगा पपू, कहां ढोड़ो मैं उसे, पुफ, इसमें कहीं भी कोई भी दंगे होते हैं, तो उसका संबंध हैदराबाद से होता है, एक जमाने में आजमगड को अतंकबादियों का गड़ माना जाता था, तो आप क्या हैदराबाद भी एक और आजमगड ब बोड़ेगा, इनधियन वजाहएदीन, मेंबर्स, अब्दिल कुरेशी, सोफ्टवेर एंजीनियर फ्राव मॉंबई, अभू बशेर, उत्तर प्रदेश, अब्दुल रजाक मंसूरी, एज 27, अब्रोइडरी यॉनित ओर्नर, पंकज हैतराबाद से, सौट, पंकज, एक चोर के बारे में तो सर्फ एक चोर ही बता सकता है, पप्पू, अगर पप्पू मिल गया, तो फिर पंकज के बारे में बता चल जाएगा, या फिर पंकज, पंकज को पकड़े तो, वो मुझे इन सब के बारे में बता सकता है, मुझे किसी वी तरह आज के सहारे पप्पू को आसानी से ढूंड लोंगा सो पंकर्च कि अगातना जलतicas को भी अफ। झाला, झाला, बनदारा झाला, बने लोंदाण बनदारा झाला, झाला, झालाandदारा यहे जटू, एक पेड़ पूरी दो, यहाँ बही है, यहाँ बॉला भई, अबे यह क्या है वे, यह चाय है, च्या हुआ साप, पंकज ने बोला था, यहां के चाय अच्छी होती है, तो यहां चाय पीने आ गया, लेकिन पीने के बाद लग रहा है कि, मुझे यहां आना ही नहीं चाय है था, यह पंकज कौन है? यहां पंकज के फ्रेंड को ऐसी सर्विस देगा तू, आज के बास से अच्छी सर्विस देना मुझे, जबनता है मैं कौन हूँ, पंकज का फ्रेंड हूँ, पंकज का फ्रेंड हूँ, मैं यह पंकज कौन है? आज दू कौन है? इह देखताने क्या भैं देख गे जाना चाहिए, ढहत बढ़त प्रेंड हूँ, था देखताने क्या है? क्यों तू दिखाएगा क्या हूँ, साले बहुत पढ़त रहे है। इता है कि अपन्ककर के दोस्त हो निच्छे जानते निखल यहां जानते निकल यहां से आप पंकश के दोस्त हो ओ वो मेना दोस्त है अठीक है जाए यह अप चल निकलते हैं यहां कि कॉन यह गठें आप अभाई अभाई अब यहां अभाई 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 अगष्ट सोफे हुआ jóकरा ही अभाई तक्राई नहीं हुआ है अभाई इस फिर्ट लोह कहां चेले गए हो तुम दो दिन से घर में ताला लगा हुआ है वह दो लोग मिलें तो इन जान से मारता हुआ भर भागा कि यहां खोम रहा हूं ले क्या तो मजणा क्या कैसे मेरी बात छोड़ो तुम्हारा दिमाग तो सही है रात को शम्षान घाट में घू तुम्हें क्या होगा है तुम्हें कुछ हुआ है जलो चलें बागवान मैं इस लड़के से बहुत प्यार करती हूं लेकिन अब तक मैंने इस बारे में कुछ नहीं बताया है यह आधी रात को भूत की तरह यहां वहां घूमता रहता है अब आप भी कुछ कर सिथे हैं पंडित जी सिंदूर बहुत थोड़ा दिया थोड़ा और दीजिए ना किसलिए तुमने ऐसा क्यों किया मेरे इस दोसको कुछ कम नहीं चलता सब कुछ उसे ज्यादा चाहिए होता है वन्ना यह दुखी हो जाता है इसलिए यह लो भगवान का ताबीज है इसे पहना दो बस एक कम से कम दस्त दीजिए नहीं बेटी एक पहना दो काफी है अरे पंडिची इससे देखिए तो सही यह कोछ बोले तो मन को शांती मिलेगी समझ मेहाई का परिशानी क्या है तभी मैं इसका खयाल रख सकती हूँ ना समझने की कोशिश कीजिए क्या पागल पन लगा रखा अवह अब चलो ह låonne कऊन हो तुम मुझे किः नैप क्यों क्या क्या यह चाहिब भता करक्षो है ते िरी तो वो पंकज कॉन है मैं नहीं जानता और में वसका फॉरेंड भी नहीं हूँ कौन है यह कॉा अब सुन पंकच की तरह ही द्वार का नगर बॉम ब्लास्ट में पप्पू भी शामिल था और मुझे वो पप्पू चाहिए तुम पंकच के बार में जानते हो तो फिर तुम्हें पप्पू के बार में भी पता होगा इसलिए चुप चाप ही बताओ कि पप्पू कहा है वरना अब तू बोल रहा है वह बोल का है पप्पू जैसे लोग राम नाम जबते हैं वैसे मैं तीन दिन से पंकच का नाम चब रहा हूँ तब जाके तो मिला अब तू बोल रहा कि तू जानता नहीं उसे मेरे इतने दिन की मैने तो बेस्ट हो गई ना तुम्हें तो इस स्मार्पोन है बढ़ा अब है तो बाइग को मारा ना भाप वाई था इस वीडियो आया है ना यह यह तो अपना रियास है यह यह व्याज़ जो किसने पहचा इसे अग्देश अरे उसकी नमर से नंबर से यह है तुम्हें कोई वीडियो मिलाए क्या यही तो ने किया दन जगड़ा जब सब्सक्राइब दिखाई नहीं दे रहा है काहें वो ए मुझे भी आया है यार यह तो सिर्फ हमारे पास है तुम्हें कैसे मिला है यार मैं पंकच का फ्रेंड हूँ वो भी पंकच का फ्रेंड है तो उसने मुझे भी भी पेज़ दिया होगा एक बात बताओ उस वीडियो के साथ कोई मैसेज भी आया था क्या नहीं मेरी पास तो आया था कौन से मैसेज देखो पथर गटी पप्पू को ले आओ और अपने द वेधी बुदिय hemisphere क्लओ लेकिन अपने दोस्त को नहीं छोडेंगे क्या कहते हो होจ裡 और उससे हमारे जान की फुरूत मैं है उससे तो पथर गटी पप्पू कान है क्या मिले पले को यह तो मुझे भी नीवालों लेकिन यह पथर गटी पप्पू तो पतr गटी अरिया मेह म चाहे तो ऊस आदमी को सिर्फ पप्व को देना है और हमारा वापस मिल जाए हैं दोस्तों हम अपने लिए नहीं कर रहे हैं अपने दोस्त की खादिर कर रहे हैं आप सब निकलते हैं डेटा कलेक्ट करके शाम को यहीं मिलेंगे चलो चलो पूरा डेटा कलेक्ट किया है यह रही लिस्ट टोटल कितने है एटी-एट के लगवग उसमें से वो पत्थर कट्टे पप्पू कौन है आपके उमर के थे हाँ इसमें से बीस और तीस की बीच में कितने लोग है उनके डीटेल्स बताव पपू असली नाम दूलकर कपड़े की दुकान पर काम करता है पपू असली नाम सल्मान बीटेक करके खाली बैठा है पपू असली नाम जनीप बाइक मेकैनिक पपू असली नाम अजगर कपड़ा बेचने वाला, फूल बेचने वाला, दूद बेचने वाला और बीटेक करके बेरोजगार मोबाइल रिपेरिंग, बाइक मेकानिक कपड़ा बेचने वाला, फूल बेचने वाला, इन्हें टेकनिकल नॉलिज नहीं है तो इन्हें हटा देते है बीटेक वाला बेरुजगार, दूद पीचने वाला, बॉब फिट करने के लायक नहीं है बाइक मेकानिक, मोबाइल रिपेरिंग बॉब तो बाइक में नहीं लगाया लेकिन बॉब आपरेट के से किया आरोपिया ने ये बॉब फिलाज मोबाइल के जरिये ऑप्रेट किया था येस, मोबाइल शॉप का एड्रेस दो ये दोगो भाई, इसमें पूरी डिटेल लिखी हुई है पप्पू, तू तो फस्किया है, तुम लोग निकलो, मैं फ्रेंट के लिगा आता हूँ ठीक है बाई, चलते है, मुझे पप्पू का एड्रेस मिल गया, तुम्हारी वज़े से, एक्चुली मैं तुझे हैं मारने वाला था, लेकिन तेरे फ्रेंट्स ने बहुत महनत किया तेरे लिए, तो शायद तू अच्छा इंसान होगा पैसे क्यों, कोई डंका काम करो, और हां एक और बात, आम दोरों मिले ये बात किसी को मत बताना, अब चुक चाप यहां से निकल ले, ठीक है बाई, चल, कहां रहे गया ये, कब आएगा, जल्दी आना, ये तो सितम डा रही है, मेरे दिल की घंटी, टिंग टिंग कर रही है, और ये कमर, मुझे बेहोश करने का लादा है, यार कहीं मुझे हार्ट टैक ना आ जाए, ये क्या हो रहा है मेरे दिल में, कुछ तो करना पड़ेगा, चीचीची, कितने गलत बात है, ऐसा नहीं सूचना चाहिए, कौन है, ये जाके दहन की कपने पहन करा हूं, ये क्या पहन की खुम रही हो, क्यों, मैंने अच्छी सारी नहीं पहनी है, सारी तो बहुत अच्छी है, पर मुझे कहीं कोई गल्ती हो गयी तो, तो मेरी नजर से नजर मिलाकर नहीं देख सकते सच कहा ना न से नजर डाआमे से तुम लड़कों से तेज होती तुम लड़के तो हमारे सामने हारी जाते नजरी मिलाने हैं पर उसके बाद जहोगा उसके लिए मुझें मत बोलते हैं क्या करोगे मैं तुम्हारी आखों में देखोंगी तुम्हें डाहिए करो फ्लीज मुझसे नजरें मत मिलाओ तुम्हें पतानी मुझे क्या होता है वक् Parks मैं क्या करोंगा मैं और बेहोश हो जाता हूं कर दो का एंड तू पपू का है इदर पपू कोई नहीं चल निकाल निगाँ उसे मिल ला याओ अने बॉलाना निकाल चाल पू का है इस अच्रूप रह यहाँ यहाँ तो बहुत से लोगाँ आगे इन में से पप्पू कौन है? बोलना तुम में से पप्पू कौन है? नहीं बताया तो बतायाए अम नहीं बताएंगे एई ये बता पप्पू कौन है मैं सिर्फ उसी को ले जाऊंगा बरना साथ है बतादो बतादो जिन्दा रहोगे अरना सारे के सारे माले जाऊगे अबे सिर्फ चार लोग बचे हो बदा दो कोऊन है यार तुमने को बास समझ भी नहीं आती चुप चाप ये बदा दो कि पप्पू कोऊन है और अपनी जान बचा लो ना आफटा बेह प्सक्ता है घः लो खशका खशका ने से ड़स अब तुम दोनों बचता ओ बधा दोनों में पॉन है वो ये तो चुन भोड़ यह जो सकता है यह होदा तुम लोग पेली बदा दिते यह तो नहीं इस बता दो तुम्हेरा मुबाइल शॉप है ना, कितना भागेगा भाई, नाइस चुमेट उपपू चल पपू तो मुझे मिल गया, तू निकल ले अब यह कहां जा रहा है, उपर गो राइड़ देख, क्यूर फैमिली है ना, देख तोने क्या किया एक और वीडियो देख ले, बहुत खूबसूरत है ना, इसके मन में न जाने कितने सपने होगे अपने आने वाले जिन्दगी के लिए, पता है इसके साथ क्या हुआ है, देख ले अरे बहुत से लोग हैं रहे, कितने को गिनेगा, बच्चे हैं, पूड़े हैं, मासूम हैं, इस लोगों की गलती क्या थी, इन्होंने क्या भी गड़ा था तुमारा, अगर सड़क पर कच्रा पड़ा हो तो हम उसके बदबू तक बरदाश्ट नहीं कर पातें, लेकिन वहा की बदबू का अंदाजा है, लोगों के दर्द और चीखों का अंदाजा है तुझे, एक का पैर कट गया था, किसी ने अपना पती खो दिया, एक मा ने बेटा खो दिया, किसी ने अपने बीवी खो दिया, अरे तु क्या समझेगा, क्योंकि वहां तेरे मा बाप बेहन बेटी नहीं जल रहे थे, एक मा अपने बेटों को पहचान नहीं पाई जब तक कि उसका डिने टेस्ट नहीं हुआ, इतना जल गया था, अब चल चुप चा बता, वो यूज मी लॉज में जो भी लोग है, वो क तरिका नहीं पता है मुझे, घुष्से से जलता हूँ आम इन्सानों में, इसलिए मानदारी से सब कुछ बोल दे, बोल दे, तुझे अभी कुछ समझ में नहीं आ रहा है न, ठीक है, प्राक्रिकल में बताता, ये देख, इसे कहते हैं डंबल, देख ले, से मारा तो तो ते मैंस रख जो बताता हू बता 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 जल्दी बता जल्दी बता बोल उस दिन हम लोग मिलेते 761 762 बस इतना ही में जानता अजय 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 वेकाय सुबसे फोन करके परिशान मत कर वरना फोन बेटा मैं हूँ तुम्हारा पडोसी अंकल अंकल बुलिये अजय वेक बार घर तो आओ बेटी के शाधी की बाहत करनी थी ठीक है एंकल मैं बस अभी आता हूँ लगता है आपको शाही की बहुत जल्दी है अगर सब सही रहा तो आइसा ही करेंगे बेटा तुम पहली आओ तो सही ओक एंकल, मैं आ रहा हूँ, क्या बात है, इसे तुम मुझसे जादा जल्दी अपनी शादी की, इतनी जल्दी अपने पापा को भी बताती है, हाई अंकल, आओ बेटा, कैसे हो, बैठो, क्या बात है, कपड़े उपड़े मस्त पेंद कर निकले हो, कोई खास बात है क्या है, वो आप से शादी की बात करनी थी, तो फिर बताये क्या बात, बात करेंगे बेटा, पक्का बात करेंगे, पहले कॉफी तो पेलो, अंकल तो बिल्कुल फॉम में है, हाँ, पंडी जी, लड़का आ गया है, पंडी जी, आप 11 बजे तक आ जाए तो अच्छा रहेगा, पंड क्यों बेटी, कॉफी तुम ने बनाई है, क्यों बेटा, कॉफी कैसी है, बहुत अच्छी, अंकल, क्या है बेटा, कि आज मेरी बेटी को लड़के वाले देखने आ रहे है, पता चल रहे है, अंकल, घर में काम बहुत है, सब मुझे अकेली करना पड़ता है, अरे बाबरे, कोछी हँ हो तुम मुझे बताइए, तुम तो helping nature के होई है, अगर मेरा बेटा होता, तो तो महेरे देख ही होता, और क्या हुआ बेटा, क्या होता, क्या हुआ अरे ait आपने मुझे शादी की बात करने के लिए, बिलकुल नहीं, क्याGM काम करने के लिए, ये idea तुमारा था, म मेरी बात का बुरा मतमाना आप रिष्टे मत बनाईए सुना नहीं जाता काम के करवाना बदाईए कर दूंगा बहुत चोटा सा काम है मार्केट में जा करके भूल लाना है और मिठाई की दुकान से मिठाईया लानी है और लोटते समय रास्ते में दुकान से कोल्ड रिंक की समझके अरे पैसे तो ले लो बिठाजी उसके पास इतने पैसे होंगे की वो ले आएगा तुझे तुम्हें दीख लूंगा आ बेटा यहां रख दो ना कर समद रखाएंगा बेठों बेटी अब यह ए अंकल यह कौन है सामने वाले घर में रहता है मेरे बेटे की तरह है अंकल आप रिष्टा मत जोड़िए गुस्सा रहा है मुझे मैं आपको इतनी दिन से अंकल अंकल कहते आ रहा हूं ना मुझे सासुर बोलना है मुझे नहीं होगा अंकल किने से प्रॉब्लम हो जाएगी मुझे अब नहीं होता मुझे कुछ बताना है क्या बताना है आप से नहीं आपकी बेटी से रानी अगर मैं तम्हें पसंद हूं तो मैं तुम से शादी करना चाहता हूं क्या करा वृटकियं स्टुच सा ससुर्जी आ अब तक्र रोज-रात में तुम्हारा हिनाम सोचकर सोता हूं करmart अंग गोता हम्लों से था औरे क्या बोल रहा हो तुम चलता हूं सब्सक्राइब देखिए आप बुरा मस्वाइब द्वारका नगर ब्लास्ट में जुड़े पप्पू नाम के वेक्ति को किसी अंजान वेक्ति ने मार के उसे पार्क में फेक दिया है यह तस्बीर है हम आपको लाइब दिखा रहे हैं बावेश अभी वहां के हालात क्या है अभी यहां लाश भी चिट्टी पाई गई है जिसमें लिखा हुआ है 761762 जो बॉम ब्लास्ट से जुड़ा हुआ है और इसमें यह भी लिखा है कि मैं इससे चुड़े हुए सभी गुनागारों को माड़ डालूगा कि देखा क्या देखा सर पता नहीं मुझे नहीं मालूम वो चाहे जो भी हो वो कल का सूरज नहीं देखेगा वो सामने उस घर में रहता है आए गाई तुम लोग मुझे डून रहा हुना वो मेरा ही गहर है दस बत चुके हैं कॉलनी में सवाराम से सो रहे हैं यहां पीछे ग्राउंड है वहां चलके आराम से बात करते हैं तुम लोग तो बड़े फास्ट है या बहुत जल्दी पोंच गए हैं घ्रकार बहुत बहुत जल्दी पहुँज़ गए हैं बाई, लाउट स्पिकर उनकर, क्यारे, मैं कौन हो नहीं बताएगा तो मुझसे बात नहीं करेगा, नहीं बात करूगा, तो फिर सुन, द्वार का नगर में दिवाली मनाने माला, मैं हे हूँ, इतने दिन से मैं तुछ से ही बात करने का अंदजार कर रहा था, तुने इन ट्ट्वों को क्याके के बेजा मुझे नहीं बता, पर यह मुझे घूर घूर के देख रहे है, जो मुझे जरा भी पसंद नहीं है, डस मिनिट के बाद फोन कर तब तक, मैंने सुला देता, मुझसे बात कर, बोला ना, डस मिनिट बाद जी भर के कर ले ना तब बादश यूर कोई बादश बाद इंट जी इंट बाद़ से कि अलिया जा यूर मूर मुझे को इचछ पार जा बाद़ से कि अलिक आया जाद़ ऌ्तेए रहाँ हम पर शाओे अरे श्राबा इस टाइमिंग तो तेरी बहुत अच्छी है तेरा प्रॉब्लम क्या है मुझे तू चाहिए तुझे जान से मारना है जानते हो नहीं जानता है जानता है और अपने पास बना लोगे तो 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 दोड़ते भागती मेरे पर आया है, और तुझे यहां रिसीब करने वाला कुरेशी है, तुझे यहां से मुंबई किया था, मुंबई में तुझे पना देने वाला फैसल है, एक हफते पहले तु हैदरबाद आया था, तुझे यहां फेक सिम कार्ड, फेक पासपोर्ट देने वाला और तुझे यहां पना देने वाला अजगर है, इतना ही नहीं, मैं ये भी जानता हूँ कि तुझे मॉम सप्लाई सायद में किया था, अमोनियम लाने वाला अकबर है, इस तरह तुझे जाने अंजाने हेल्प करने वाले टोटल तेरा लोग थे, और मैं किसी को भी नहीं छोड़ूगा, और रही लेकिन तु मरेगा तु मेरी हाथ हो, मेरे हाथ हो मरेगा तु 761, 762 क्या है, क्या हो सकता है Largest country in the world इसका मतलब, सारी दुनिया में, लंबाई और चोड़ाई के हिसाब से भारत साथवे नंबर पर है, what about six? metropolitan cities in India मतलब, six नंबर पर है Hyderabad seven India, six Hyderabad तो फिर ये one or two क्या है, में भी ये persons होगे और उनमें से 761 मतलब में परसन होगे, 762 मतलब उसका system होगे इने भी बकड़ना होगा, लेकिन कैसे? तुमने उसे इतना भड़काया क्यों? वो जो कोई भी है, उसे हमारे बारे में बहुत कुछ पता है वो सिर्फ हुआ है, वही जानता है लेकिन जो होने वाला है, वो नहीं जानता है एक और बाद, हम यहीं हाइदराबाद में उसे यहीं पता है हम उसके पास कैसे जाहें जो यहीं सोचता होगा उससे ऐसे ही सोचने दो, तब तक हम अपना काम पूरा कर देंगे क्या हो गया तुम्हें रात को मेरा फोन कट करती है और सुबह ओते पूछती हूँ क्या आप कौन बोल रहे हैं तुम जैसे लोगों से बचना भी तो पड़ता है तुम्हारे सामने से तो नहीं जाओंगी बेज़े में कुछ कच्रा गुज़गा, देखने तो तो अर्य क्या हुआ यार, पर सो, रात को पब में तुमने क्या किया तो तो तुम में देख लिया, बैसी इतनी रात को तुम बाहर कर के रही थी चुब चाप चद्दर तान के सोजा दी तो मैं तुम्हेरे सपने में आ जाता हूँ कहां सपने में आएगा और कहां होंगा क्या यहां हूंगा अधो तो सब देख रहे हैं चुड़ो ना मुझे किसी की परवानी है क्या हुआ तुम इस तरह आवास के निकाल रही हो क्या चाइए तुम्हें बुलो जो चाहिए वो मिलेगा क्या अधन्य हो सब्सक्राइब करें नहीं और भूं किया कट करोगी मुझा नहीं पेजानने के गल्दी करोगी नहीं करूंगी मत्सें शादी करोगी करूंगी करूंगी ठीक है तो जाओ यह रहा उसका कर अगर हम दस मेटू के तो इसे देख सकते हैं उसके आफिस से आने का समय जरुवरत नहीं है चलो यह 761 और 762 दोनों को बाहर निकालना ही पड़ेगा अगर यह दोनों होंगे कहां किया बात है परशान लग रहे हैं क्लाइंट एक ने फोम किया शुकाट किया है इस तू अच्छी बात है न धिमाग खराब करके रखा लाएं किया और कि वृद की सब्सक्राइब अच्क ठीक कर दिपार्ट्व मेरी डेली रिपोर्ट में हम लोग जो भी काम करते हैं उसकी सारी रिपोर्ट यूए से क्लाइंट हैट को दे देनी चाहिए क्या का अपने डेली की रिपोर्ट उपर वाले को पहुचा देनी चाहिए यही बोला मतलब हम यहां पर काम करते हैं और हमसे काम करने वाला Client Head कहीं और रहता है पर हम जो भी करते हैं उसे पता चल जाता और फिर दो 761 और 762 से काम करने वाला वो Client Head कही स्ब – और चाहीं कहीं जरूर बैठा होगा वह से सि Cup gor दा यह लोग क्या कर रहे हैं? और कहां पिखलोः? यह सारी जानकारी उसे होगी तो अगर क्लाइंट हेट को पकड़ लिया जाए तो इनके बारे में सब पता चल जाएगा लेकिन जब यही नहीं मिल रहे हैं तो वो कैसे मिलेंगे? कैसे? इनका बास कहा होगा? ऑफ कौन होगा? इन्हें कैसे पकड़े हैं और इनके बाउस को कैसे पकड़े हैं इन सब को बाहर कैसे निकाला चाहिए इसके लिए बराबर दस मिनट पहले सारे काम होने चाहिए इसकाम के लिए मुझे आदमी चाहिए 200 लोग दे दूँ मुझे 300 लोग चाहिए 300 लोग क्यों वह जो भी है हमारे इंक्वाईरी अच्छे से कर रहा है इसलिए हमारे आदमी हमने यूज करेंगे मैंने न्यूस पेपर में बंगार उबस्ति के गुंडों के बारे में बढ़ा तुम हिंदी पढ़ने में एक्सपर्ट हो एंग्लिश पेपर बंगार उबस्ति के गुंडों के बारे में था सच में वह बहुत ही अच्छे लड़के हैं सिर्फ उन्हें पैसे चाहिए क्यों किस लिए ये सब सवाल नहीं करेंगे वो सुनिये सुनिये कहा है सुनिये ना बोल और सुनो तुम्हारे क्रेडिक का पासवर्ट क्या है क्यों पूछ रही हो बताओ ना यार 2526 2526 वैसे तुम यह सब क्यों पूछ रही हो कुछ नहीं कल टीवी में रिंग का एड देखा था बहुत अची लगी अपनी शादी में वही पहनूंगी मैं क्या मतलब है गोल नहीं बाबा डाइमंड रिंग है क्या डाइमंड रिंग मात रिंग है वह कितनी महगी है चां शब Ooarnad आप था कर लिया ना तो मुझे हख कर लीién और उसक्तर कि फिर और किसका तो लूट जाओंगा शाnt हो जाओ क्या इतने चोटे से अमाउंट के लिए तुम फिक्र कर रहे हो चोटी से माउंट है तो मेरे पास क्यों आई नाश्टे के लिए बुलाने आई नाश्टे के नाम पर दोला कुर्पे खर्च करा दिये कल लंच पर बुलाने आओगी फिर तुम मैं ही बिग जाओंगा तुम बापरे कमाल की लड़की हो तुम कभी लंच और डिनर के लिए मत बुलाना अब जाओ तीन सो लोग चाहिए है इतने सारे लोग चाहिए मतलब काम बहुत बड़ा है क्या है काम बड़ा ही होगा भाई कब चाहिए मैं बताओंगा तुम लोग तयार है तुम नाश्ता कर आई हो और फिर दो मिनट के बाद तुम्हें नहीं देंगे तो बैठेंगे कैसे तुमने मुझे यहां पर क्यों बुलाया थोड़ी देर आराम से बात करने के लिए बात करने के लिए वह भी शांती से श्राम को मिल रहे हो ना का मिलोंगी अरे भाइसाब आप कैफे में बैठें गार्डन में नहीं आया है सुनो ना शोना मैंने जो डाइमंड रिंग देखी है ना बहुत सुंदर है लेकर दोगे ना चेरवा रख्यों यह विराजमान हो जाए यह यह क्या कर रहे हो यह क्या चल रहा है इंसब का दिन पसंद करने के पीछे तीन वज़े हैं जरा बताना तो पहली वज़ा तुम और लड़कियों जैसे नहीं हो तुम में बहुत फरक है क्या फरक यह है कि आज कल की लड़की आँस उबह उठती नहीं उठती है तो मुबाइल के शकल देखती है और फिर सो सोजाती है और तुम आँखों में आशु भरकर मेरे गले लगकर कहोगी मुझे क्यों मारा तुमने और उसके बाद सारा गुस्सा थोग तो तुम हमेशा मुझे निच्चा दिखाना चाहते हो क्या नहीं मैं तो तुम्हें अपनी पलकों पर रखना जाओ और तीसरी वज़ा आज कल की लड़कि अज वीकेंड तो मैं तुम्हें सारी फ्रेंड्स को एक एक करके फोन लगाऊंगा और फिर थम्हें पता चल जाएगा कि पर क्या है तो कि सबसे पहला फोन किसे करूं सुकन्या को कॉल करूं नहीं उसकी घर पर फोन करूंख अलोड मैं सुकने की फ्रेंड बोल रही हूं हां बोलो बैटी अंकल सुकन्या है वह ऐप्स की मीटिंग के लिए बैंगलोर गई हो हुई है ठीक अंकल थैंक यू सो मज ओके बैटी देख लिया, वीकेंड पे भी काम कर रही है, और तुम उसे शकीरा वकीरा बोल रहे थे, अब उसे फोन करो, हाई रानी, क्या बात है, सेंडी को फोन किया, कहा हो तू, मैं मुन्नार में हूँ, वहाँ क्या कर रही हूँ, बॉल्परिंग के साथ आउटिंग पे आई हूँ, ओ हाई, हाई, क्या बात है, मम्मी ट्याटी घर पर नहीं है, और ओफिस का काम पेंडिंग है, इसले में यहाँ आई है, मैं तुझे कंपनी देने की ज़रत नहीं है, कंपनी देने के लिए मेरा बॉइफ्रेंट है अंदर, तो उसने तुम्हें अंदर नहीं बुला है, इसके तब चले, चले, तुमने जितना कहा था उतना रेडिया, अब आगे का प्लान क्या है बताओ, यह है इदराबाद है, एरिया इतने वजंदार हिदराबाद को हमें दराना है कैसे? 60 किलो वजन के इंसान को एक छोटी सी गन दरा देती है, हम है इदराबाद को नहीं दरा सकते हैं? कैसे? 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 और थोड़ी देर बाद, कॉंस्सेबल गाँ उसके बाद हमारे चार चार आगमी हर एक सी आई के घर पर जाएंगे वहां हमारे आदमी बेल बजाएंगे तब वो सी आई बहार आएंगे कौन हो तुम, क्या चाहिए तुम्हें? हमारे आदमी उन्हें चिठ्थी रेंगे C.I. चिठ्थी पढ़ेंगे पढ़ते पढ़ते वो अचानक रुख जाएंगे यह तो हमारे अड्रेस है, तुम्हें क्या चाहिए? कंफर्मिशन के लिए, क्या? क्या? क्या या बात कर रहे हो और तब हमारे आदमी जनरली एक मिनिट में साथ सेकंड्स होते हैं एक सेकंड पर एक आदमी यानि साथ सेकंड में साथ हादमी यानि एक मिनिट में साथ के साथ सारे सी आइस किड्नाप हो जाएंगे उसके बाद सारे C.I.s के किटनैपिंग की खबर मेडिया में दे देंगे प्रेकिंग नियूस, सिटी के C.I. किटनैप हो गये हैं किटनैप किसने और क्यों किया, किसी को कुछ नहीं पता किटनैप किये C.I. को बंदक बनाएंगे या छोड़ देंगे अभी इस बारे में कोई भी कुछ नहीं कह रहा किटनैप किये गए C.I. के परिवार वाले बहुत ही घबराएं हुए और इक आज में किस नहीं किया नहीं पता सर्थ कहा ले कर गए आप क्या करेंगा मुझे नहीं पता अब स्टार्ट हुए तो बराबर पांच मिनिट में कुरियर डिलेवर हुज है कुरियर कैसे पैक किया है जैसा आपने बोला बैसा करने में तीर मिनिट का टाइम लगेगा स्टार्ट करने को बूल वो बधायी गई जगाओ पर पहुच गये हो लेके अब अन्दर गये हो लेके बॉक्स की डिलिवरी दे रहे होंगे कुरियर ओपन करने के बाद देखकर सब शौक हो जाएंगे वहाँ क्या हुआ देखना चाहोगे? चलो दिखाता हुआ पीकर हगामा कर रहे हैं बेने में दिजाने किया पुलिस के कुरियर में क्या रखा है? जो आपने दिया वही रखा नहीं रखा जो दिया था वही रखा नो अरे यह कौन है भाई जिसने पांच रुपे के चॉकलेट बेच के सौ रुपे खर्च करा दिये तुझे बोला था ना तो खुछ चल कर मेरे पास आएगा तुने अपने आदमी बदले थे और मैंने तरी बॉक्सस बदले मेरा प्लान तुझे कैसे बता चला कैसे हैं अुझे को हुआ ना ना है भाई आप से काम है इसलिम लिगे आए हाँ लिखिया है तू आन किया अ के वो इस willst अ मूम्हें एक ज़ंटा पेला लिए ले ःुमसे मिलले कुछ लोगा ए वह एक गंपारदा है क्या पूचल रहा है तुझे मार नहीं खाना है तो चुपचाप बता दे तुझे पताएंगे तेरी तो अरे वो बता रहा है ना तू क्यों चल रहा है कि अढ करें प brack तेरी तो कि झाgebaut है यानकावच प्राबत रहे तुझे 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 याना युर बता वो बताएंगे तो कि परिएी तु़ एल आच है तुझे तेंगे तूझे तुझे झालगा संवेंए पन देंगे फिए झाएंवराँ छ थ逐 तुझे तुझे इजया खार, खार,ंब झापवा ठार... कि अए आई वो जाए वाए रहा है आई जो आए यह है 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 आई जो आई चल बोल आई, वो हमारा कुछ नहीं कर सकता, सारे C.I. तो हमारे पास है बेवकूफ, वॉक्सिस के बारे में जनने वाला, C.I. के बारे में नहीं जनता होगा तू बहुत स्मार्ट है या, लेकिन तेरे कुरियर वाले आदमी, किड्नैपर्स, सब मेरे आदमी थे सर, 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 रुकिये, हम किन्डैपर्स नहीं है, सर, हम लोग तो बहुत शरीफ भात भी है, सारा वारे विश्वास कीजिए चलते हैं सब, भाई देखिए, सारे बॉक्स यहां पर रख दिये हैं, इन सब को जन्दी से ले जाकर भाई को सौफ देते हैं, इनका फैसला भाई करेंगे, यहां देख रहा है, चल, तुझे बताओ तेरी गल्ती क्या है, तुने पुलिस को शिर्ट और अगर उन्हें गु ले लिया है, तो अब सिंपल सी बात है, वो तुझे छोड़ेंगे नहीं, नहीं, अब तरे पास कुछ नहीं बचा, बाई-बाई, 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 इस घटना के बारे में एक आद्मी ने हम लोगों की बहुत मदद की, उसे हम ठैंक्स करते हैं, मैं किड्नैप कों है, वो कहा रहता है, यल बता, बेन दो, बेन? यह क्या, सर गन की जगे पेन माँआए, सर गन चाहिए, नहीं बेन एक और बेन, बता और चाहिए क्या? सब बताता हूं मुझे बता है मैं सब बताता हूं गुड इससे तुमने क्या सिखा पैन लिखने के लिए नहीं चुबाने के भी काम आता है नहीं पैन सिर्फ सच लिखने के लिए ही नहीं सच बुलवाने के लिए होता है उसको लेकर आओ उसके दूसरे गैंग वालों को उठ वेक दीन में 30 हसानाग उन्डों को पुलिस को पकड़ लिया ने ये बहुत बढ़ी कामियामी है प्पोन कर उसे चलबख 9-866-185039 तुमारा फोन नम्हारा पोन नम्हाइट 8-3-282-11G तुम्हारे घर का नंबर तुम अवंदिका कॉलोनी में रहते हो अवंदिका कॉलोनी के ओपसिट सेकेंड लेफ्ट पोथ राइट लेंगे तो तुम्हारा घर है तुम्हारा ओफिस माधवपुर में है सुबह नौ बज़े ऑफिस जाते हो और शांको 6 बज़े वापस आते हो तुम्हें ऑफिस के कैंटिन डखाना पसंद नहीं आता इसलिए ऑफिस के सामने वाले होटल में ठीक एक बज़े लंच करते हो तुम्हारे पास बाइक बजाज पलसर 150 CC है मेरे पास तुम्हारे इतनी इंफोर्मेशन दहने के बाद भी हमें मारे बीना कुछ खोड़ दिया जानते हो तुम मरने के लिए नहीं जीने के लिए गिर्गड़ाओगे हमें चोट लगती है तो हम चिलाते हैं उसे दर्द कहते हैं उसी चोट पर बार बार घाव लगे तो हम रोते हैं उसे दुख कहते हैं लेकिन मैं तुम्हें दुख नहीं दूँगा औरों की तरह रुलाऊंगा भी नहीं उससे भी बढ़कर हद से ज्यादा दर्द दूँगा सुनने में तो दर्द बहुत छोटा शब्द है पर उसका असर काफी भयानक होता है अरे वाद तुने तो कमाल कर दिया मेरे अड्रेस के बारे में जानता है बस इतना ही ना पर मैं तेरे बारे में क्या जानता हूं तुझे पता है जानते हो डीटेल में सुन ले बे गोल कॉंटा जिला के बरकत किला में प्रिंस होटल के पीछे वाले स्लम में स्ट्रेट जाएंगे तो पीस नंबर घर के अंडर्राउंड के बंकर में तू रहता है घर में दो बूढ़े रहते हैं तेरे घर का नंबर है 9-11-57 by 3 तेरे साथ हमेशा तेरा फ्रेंड है पूरे हैदराबाद में तेरे लिए काम करने वाले करीब 1000 लोग है बरके बारे लोगों कोई पता कि तू कहां पर रहता है बाकी लोग नहीं जाने और तू अपने सारे काम होनी बारे लोगों के तेरे घर के बहुत पास एक पुराना एंबिनस भी है इमर्जनसी में भागन तेरे घर के आज पास के पांच घरों में तेरे ही आदमी रहते हैं तेरी रखवाली है चलब तेरी परसनल बात करते हैं हाइट 511 वेट 82 टीशिट साइज डबल एकसर पैं 32 तेरे राइट साइड के रिप्स में चोट लगे है त्रेनिंग के दोरान लगे है इस वक तेरे साथ छे लोग है राइट साइड में दरा फ्रेंड है लेफ्ट साइड में बाकी के लिए क्यों बे तेरे बारे में को हाइट पे अपना घर खाली करके निगल ले अरना पकड़ा जाएगा पुलिस आल्रेडी वहां पर पहुंचती होगी भाई हमारे बारे में पुलिस को सारी इंफॉमिशन है हमें तुरंत यहां से निकल जाना चाहिए शाबाश जीद गया रहे तो तू तो सच्वे मुझे म भाग ले जलब पून रख यह जल्दी से तयार हो जाओ मामा के घर जाना है क्यों क्यों वही हो ना जो शादी के सम्में लड़का देखने आया उसके सामने अले वी बोल दिया वो यहां काम करने वालो में तुम पर इतनी बाते क्यों कर रहे हो लड़का स्मार्ट दीख रह जब आपने ओके किया है मामा जी तो लड़का स्मार्ट होगा ही लेकिन आपको कैसे पता लगा कि यह वाकई था स्मार्ट है लड़की देखने आया तो इसने आयला भी बोला उसमें मैं क्या कर सकता हूं अच्छा अगर कल सुबह मैं उसे प्रपोस कर दो तो मेरे से शादी आप चुप रही है हमेशा आप बात करेंगे क्या आज मैं बात करूंगी भाबी पहले आप पूछिए अर्यू रेडी हूं सेलरी कितनी है आप चुप भी रहिए अब बताओ सेलरी कितनी है 80,000 कितना बचाते हो कुछ भी नहीं अरे तुम तो अकेले हो खर्च इतना कर दिया अच्छा ये बताओ इससे पहले कितनी लड़कियों से प्यार किया किसी से भी नहीं जी ये पहली लड़की है तो शादी के बाद प्यार करोगे क्या अनुमान है आप जुप रहे है इसके आदतों के बारे में आमें जानना चाहिए तुम बताओ बेटा शादी के क्या है एक भी नहीं कोई बात नहीं चोटी-मोटी होगी ना वो बता दो दारू पीते हो अरे अरे अज में शराब इना चोड़ते हैं क्या तुम चुपरो आज कल के जवान लड़के शराब बहुत पीते हैं भाई साब गलत आदत के साथ उधार भी हां और ज्यादा तो न आज नहीं छोड़ेंगे उची अवास की तो भी नहीं छोड़ेंगे हम ज्यादा सोचो बद इन्सब का कोई उपाई नहीं है पता है तुमें मेरी बेटी राजकुमारी है मारानियों की तरह रहती है अच्छे से ख्याल रखना तुम उसका जरूर ख्याल रखेगा यह ख्य क्योंORE आप क्या बात कर रहे आप की बीटी का ख्याल रखुंगा आप को यही जानना है न al… मैं आपकी बीटी का ख्याल रखूंगा अच्छी से मतलब flowखाओंगा अगर अधा हंसी तो फिर मजाक में रूलाओंगा, अगर सीरिसली रोएगी तो फिर प्यार से समझाओंगा, अगर फिर भी नहीं समझी तो कान की नीचे अच्छी तरह बजाओंगा, अच्छी तरह कैसे, मेरा मतलब है कि एक प्यारा सा थपड़ मारूगा, और तब भी नहीं मानी प्यार से एक पकपी दोगा, दूसरे शब्दों में मैं छोटे बच्चो के तरह ख्याल रखोगा, खेलाओंगा, हसाओंगा, रुलाओंगा, समझाओंगा, मैं आपकी बेटी को दुनिया की सारे खुशियां दोगा, इतना खुश रखोगा कि एक दिन ऐसा आएगा जब आ और एक बात अगर हर शनिवार के सुभई आप लोग मेरे घर में नहीं आए तो मैं आपके घराओंगा और चार बाते चाहूंगे आप सब्सक्राइब कर साथ में बनाएंगे और रही बात तुम लोगों की तुम लोग मेरे बीवी के साथ गुलो मिलो मुझे चलेगा बस तुम लोग मेरे भाई जो से हो तो बड़े भाई से जड़ा इज़त से पेशाना वरना थपड़ भी पड़ सको हूँ और तुम दोनों मेरी साली हो मतलब आधिगरवाली हो मेरी हर इक चीज में तुमारा आधा हिस्सा हमेशा रहेगा मामा जी आपकी बेटियों के साथ मैं मजाग करूंगा मस्ती करूंगा आप रोकना मत चीक है और आखरी बात आप सब मेरी फैमिली की तरह है है श्रीमती जी मेरा गलास उग गया है कुछ पीने को दो जीजा जी मामा जी मामा जी लड़का मशी नहीं आ रहे है तो क्या करो तुम्हें लोरी सुनाओं तुम्हें बहलाओं कान निचे थपड़ चाहिए वह बात नहीं है तो फिर क्या करो है हाओ क्या क्या नैंनी तुम गलत मत समझना थोड़ी देर वॉप करने के लिए जो पुर्स तुम्हें नियन नहीं आ रहे है तो तुम मैरे मेरी नियन क्राब आप करने वाले तुम हो किव मैंने क्यां किया सच में नहीं चानते हों या नाटक कर रहे हो की सब्सक्राइबटा में ने परक्रोम बहुंत तो पूंख नियुना है बशिवर आइसक्रीम आननल आइसट्रीम मैं जगे जमत Siz इसे मैं पूले पूछा कौंसी है चॉको वर दे जैन चिल मैंडम पैसे छाइए negotiations तुम्हें क्या हो गया मैडम को चो को बार है थो तु डेरेक्ट ली मांग लेना चाहिए था सर कॉंसी है क्यों पूछा सर तुम्हारी एज क्या है 20 साल है सर साथ के हो जाओ तब भी नहीं समझ गया लड़किया किसी की समझ भी अटि मत सोचो लिप्स्टिक लगाई हो क्या है अरे नहीं है चलो आजाए क्या हुआ कोई देख लेगा यार क्या हुआ डर लग रहा है वो मुझे नहीं पता चलो यहां से मेरे सामने भूला बनने की आक्टिंग मत करो ऐसे मत देखो मुझे क्या चाहिए तुम्हें मुझे क्या चाहिए सिर्फ एक जीर तुम्हारी हासी बस हासी और कुछ नहीं और भी चाहिए तुम्हें देखना है क्या चाहिए क्या मतलब तो फेर ऑक्सिजन का क्या मतलब कि या रहे दो दिन अच्छे से इंजोई किया ना बात कहा वो बोल वो कुरियर बॉक्स तुम्हारे पास यह ना उनमें से एक निकल कर जिसे मैं कहूंगा उसे देखर आना पड़ेगा मैं नहीं जाओगे मैं नहीं जाओगे जाओगे यूकि अब में तुम्हें डराने वाला हूँ और तुम डरने वाले अच्छा नहीं डरोगे अब मैं सिटी सेंटर मॉल में हूँ बहुत बड़ा मॉल है हाँ तो मैंने एक लॉंग कोट पहना है जिसके दोनों तरफ जेव हैं मेरे राइट पकेट में क्या है जानते हूँ छोटे बचे दीवाले में डिशूम अम rollो कोट युजरे लेक hai वालव के थे व footprints लोगों को मारूंगा तो किसी को पता चलेगा कि यह भी मारे वैसे अब मेरे गन से आवाज नहीं कि उसरो कि अलो मैम यह तेल में दू यू फ्रिक्वेंटली विजिट दिस मॉंग यह वाट इस देश्ट थिंग आप देश्ट अपड़ेगा अब तम कुरियर लेकर जाओगे अब जाओगे ठीक है हाई बेबी हाई अंकल यू आज तो क्यूट अंकल हाई वो बच्ची है हाँ मुझे बता है तो मेरा कहना मांजो तेक पासल लेकर जाएगा या नहीं लेकर जाओगा उस बच्ची को कुछ बार करना है यू सो लकी ठीक आदे घंटे में साइबर टाउर के पास कुडियर लेकर जाओग ठीक है लेकर आता हूँ एक मिनिट अब क्या है बेबी गुद्बाइ बाइ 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 है बोला जा रहा हूँ तो फिर तुने उस बच्ची की जान क्यों लिए चिल्लामात आदा घंटा साइबर टावर जल्दी पाऊच अब्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् यहाँ यहाँ अलो मेरा काम करनें कितना वक्त अगेगा हाफ अनाग मेरे चलेगा कितना वक्ती मेरे पास कमोन पास पास हलो साइबर टावर के पास हो तुम्हारे सामने एक फ्लाइओवर है हाँ है उसके नीचे एक सिगनल है ठीक दो मिनिट में सारे सिगनल जैम हो जाएंगे बहुत सारे लोग होने उस ट्राफिक में बसस काज ओटो ठीक उसी टाइम पर वो बॉक्स उसके पास रख कर उससी ओन कर दो समझ गये ना और मेरे अगले कॉल का वेट करो कि अग सिग्स कि अग मेंस कि नाएंगे रचल स्क्राइब मेंस कि अग दूपो ट्राफिक का अग वेर आपर अपर जया इस्ते हैं जब कर दिया पर सकावगार जो मिलें नाम तो किसा सब्सक्राग दो इस तो किलो ओने हुए नाम सब्सक्राइश तो किसा देदैने तूर्ला मैं तेरे ही कॉल का इंतजार कर रहा है बॉक्स रख दिया अरे पगले शॉपिंग मॉल के किसी भी शॉप में टीवी आन होगी न्यूस देख ले जवान का नगर बम ब्लास्ट गेमों के आरोपी का फोटो मेडिया को मिल गया है और ये रहा इसका फोटो इस रहर के किसी एक शॉपिंग मॉल में घूम रहा है ऐसी हमें जानकारी मेरी है पुलिस इसकी तलाज कर रही है यो भाई फोटो पसंद आई क्या अभी भी मारेगा जितनों को मार सकता है मार दे तो उन मेंसे कोई भी तुझे पहचान गया तो कुट्टी के तरह मारेंगे तुझे और पुलिस ने देख लिया तो फिर मेरा टिकट कर जाएगा अब तेरे लिए सबसे सेफ जिकर कौन से पता है मेरा घायर एड्रेस पता ही होगा अब जल्दी से आजा कौन है वो उससे मेरा एड्रेस कैसे मिला मेरे बार में पता कैसे चला उसे प्लांत है इसे रोकना है रोकना पढ़ेगा रोकना पढ़ेगा कैसी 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 प्लाइंटेड, एलियास, 761, बॉस मेरा हर प्लाइंट उसे पता कैसे जल जाता है उसे मेरी फोटो कैसे मिली इन में सेवन सिक्स वन कौन है नहीं बोलोगे न? नहीं बोलोगे, ठीक है ठीक है, तू अब बोलेगा डाल दो अंदर, डाल दो अंदर, बोल, बोलेगा, 761 कौन है बोल, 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 बोल तो, बोल तो ये है ये है ये है ये है कि अपलो सुनों मारे वाट्सेप पर पोटो भीचि द्वार का नगर में बॉंब ब्लास्टी सिली करवाया था यह पोटो सारे चैनल्स में जानी चाहिए ओके इस आप आप लेकिन इससे ये इसे कैसे पकड़ेगा? अपने डेली की रिपोर्ट उपर वाले को पहुचा देने चाहिए यही बोला क्लाइन्ट हेड को पकड़ लिया चाहे तो इनके बारे में सब अचा जो जाए भाई न्यूस में जैसे पताया कि छे लोग थे लेकिन वो दो लोग थे आप पंकश के दोस्तों तो तेरे सारे दाट उचाएंगे देखेगा देखेगा तो यह लोग मुझे मारने के लिए रात के दस बचे आये थे दस बच चुके हैं कॉलनी में सब आराम से सो रहे हैं यह उसी दिन की बात है जब मैंने राने को आईला भी बोला था मतलब दिसंबर सोला 10.30 को कॉल आया था और वो दस बचे आये थे वो लोग मेरे पास आये थे हमारे फाइट हुई मतलब कि उस 761 वाले का नंबर यह है अगर यह 761 वाले का नंबर है तो उसी दिन शाम को साथ बचे पपू की मौत होई थे और यह ख़बर न्यूस पर बहाई थे वेलकम सर मेरा नाम रवी है मैप की क्या हल्प कर सकता हूं सर तुमारी सैलरी कितनी है तुमारी सैलरी कितनी है 10,000 सर दस पिनेट में मैं तमें डबल दूँगा मतलब 20,000 दूँगा बस मुझे तुमारी एक चोटी सी हल्प चाहँ किसी भी तरह की हेल्प कर सकता हूं सर। 78912300000 मुझे इस नंबर की पूरी टीटेल से। ओके ram.gmail.com मेरे आइडिया है ओके सर। डेटा जल्दी बिज़े 3262-4480802 SDFC बैंक का एकाउंट है सर। और कुछ सर। डेटा देखते हैं डेटा डेशेंबर 16 साथ बच कर दो मिनट पर कॉल आया था अब पू की निउस साथ बच आया थी साथ दो पर 761 का कॉल आया था मतलब वो निउस देखने के बाद 761 को किसी ने कॉल किया हो था तो निकालता हूं तुम एक और नंबर भेजाए उसके डीटेल्स मुझे चाहिए अपिन पनवर हाउस नंबर 72 एमजी स्ट्रीट आजमगड आजमगड पहले आजमगड को आतंक वादियों का गड़ कहा जाता था मतलब कि कॉल करने वाला ही 761 का बॉस है चक्री के कहने के मुदाबिक तो अड्रस नहीं का है मतलब उसने पब्लिक टेलिफोन बूट से फोन किया था सुनिया भाई को लिए डिसेंबर 16 को रात के 7 बजे मुझे यहां से कोई कॉल आया था क्या बदा सकते हैं कि वो कौन था जिसने मुझे कॉल किया था नहीं याद नहीं थोड़ा याद करो ना भाईया रोज हजारों लोग यहां फोन करने आते हैं कैसे याद रखेंगे भा पहले आतमकर को आतमबादियों का बढ़ दाहा जाता था अपने डेली की रिपोर्ट उपर वाले को पहुचा दोनी चाहिए यही बोला था नहीं को पकड़ लिया चाहिए तो इनके बारे में सब पता चुल जाए डिसमबर 16 को शाम के 7 बचकर 2 मिनट पर फोन आया था 7 बचे टीवी पर निउस आया था 7 बचकर 2 मिनट पर उसका कॉल आया था पीच में 2 मिनट का घैप था अगर इनसान 1 मिनट में 40 कदम चल सकता है तो फिर 2 मिनट में 80 कदम चलेगा मतलब कि इस दुकान से असी कदम की दूरी पर वो यहीं आसपास ही कहीं होना चाहिए भाया सिधा जाएंगे तो कहा निकलते हैं म्योनिस पर्टी लेफ्ट में जाएंगे तो बाजार राइट में बंदिर है पीछे गली है आप कहा रहते हैं वहीं पर रहता हुआ है कब से बच्पन से आप मेरी मदद करेंगे ऑफकोर्स वाइनाट 76, 77, 78, 79, 80 यहां तक तो अस्य हुआ मतलब इस तरफ या उस तरफ वो कहीं आसपास से रहता होगा भाया यह यह घर किसका है रावत भाय क्या करते हम गवर्मेंट एंपलाई यह शोयब साब का घर है मालिक लोग बाहर रहते हैं दुबाई में यहां कुछ काम वाले रहते हैं सुना है वो बहुत पढ़े लिखे हैं और गोल्ड मेडलिस्ट भी हैं पता नहीं इस घर में क्यों काम कर रहे हैं गोल्ड मेंडलेस्टोकर भे इस घर में काम करता है। यह बात कुछ अजम नहीं हो रहे हैं, फॉझ थो खर बढ़ा है। हेलो कर दो वोज़ कि अज़ा है वज़ माई प्रॉप खाउड़ प्रॉब के लाए कि अज़िए वोज़िए प्रॉब प्रॉब वोज़िए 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 कर दो दो कर दूब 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 यह इस त्रांस्मीटर मेरे थे प्रेली यह बंगवाया है और अब से तरे चंचे का हर एक अक्षन हर मुझमेंट उसके प्रे तिन की रूटीन तुस्टर मुझे बताएगा नहीं बताउंगा उसका नक्स्ट्ट्लैन केन नहीं मालूम करता हूँ करता हूँ करता हूँ सब सिय लोगों को पिकनिक लई जाएंगे और तोफा भी भीजेंगे डिलिवरी ब्लास्ट ठीक है मतलब क्या है मतलब क्या है प्रिवरी करने के बाद में पर निकलेगा और बॉक्सेश चेंज कर वाद में रहता हूँ गोलकॉंडा कोटे के पास बरकत किल्ला के पास वाले घर में वह फिलाल वहीं रह रहा है क्यों चैलेंज देकर मुझे अपने घर लेकर आया है एक बार अपनी शकल तो दिखाओ पूरी तरह कौन है तू और मेरे बारे में कैसे पता लगाया कैसे पता लगाया ये तो नहीं बताओंगा पर कौन हूँ ये बताओंगा मेरे डाड आनन्द राओ एक दिन हॉस्पिटल के वरामदा में खड़े होकर सोच रहे थे डॉक्टर्स ने कहा मुबारक आपको बच्ची हुई है वो बहुत खुश हुए ये सोचकर कि उनके घर में महालक्ष्मी आई है इसका पालन पोशन कैसे करूँगा कितने प्यार से पहले ही उठ जाती थी और रात में सबसे आखर में सोती थी सुबह उठने से लेकर रात के सोने तक हमारे घर, बच्चे, खाना, खेल, बच्चों की खुशी में ही अपने खुशी देखती मेरी माँ जिन्दगी मेंनोंने कभी कुछ और नहीं चाह, कुछ और नहीं मांगा, एक ऐसी मध्यम वरगिये मा का बेटा हो मैं, उसका लाडला हो, मिरी दीदी, कीरती, वरामदे में एक छोटा सा बच्चा उसे मामा कहके रोता था, वो कहती, बेटा मा काम कर रही है न, और जब भी वो में मुझसे मेरा सब कुछ छीन लिया, तेरी वजह से मेरे जिन्दगी में अब कुछ नहीं रह गया, तेरी वजह से में जिन्दगी में तीन बातें भोल चुका हूँ, मा भूक लगे खाना दे, पापा पैसे नहीं है, पैसे दो, दीदी ये मेरा है, मुझे दे दो, ऐसे क् देख रहा है इन सब चीजों की कीमत तुछ जैसे दरिन देखो क्या पता तेरी तो बहुत बोल रहा है तुछ गन में साउंड होती है बाहर पुलिस घुम रही है क्या है यह यह दलवार क्यों लाइफ में पहली बार में किसी को जी भरके मारना चाहता हूं बरदाश्ट नहीं कर पाएगा इसलिए से अपने पास रख क्या है क्या है क्या है यह रही तेरी तल्वार तुही रख वुट्छाले जो कि अब बस दो मिनच फिर ये तल्वार तरे काम आएगे हुआ कि अथ्ट लुए नहीं टुए हुए है यह एो एो! यह एो! यह? यह एो!!! यह एो! यह एो!!! हेंवें़ हook तुम्हाजी ये बता तुम्हे मेरे बारे में पता कैसे लगा नहीं बताओंगा तु इसी सवाल के साथ मरेगा जार का नगर में जिना परादियू ने बाम रखा था वो यहीं है ऐसी हमें सूचना मिली है पुलिस भी यहाँ पर तैना आता है पर्दा फास करने के वीडिया नहीं पता हम लोग बहुत दिनों से अच्छा काम किया है हम उन्हें जिन्दा नहीं चोड़ेंगे लोगों में काफी रोश है उन लोग पता जल्द ही चल जाएगा अच्छा दिखता है वो कहां रहता है अभी तक मालूम नहीं कि अच्छा आता है सब्सक्ता आता है साइराम, सुरगड़ सुम्भड़ साइराम जह जुरे मन साइराम, जपुरे मन बस साइराम जग के ताता हो तुम, मेरे प्यारे साइराम जय हो, जय हो, जय हो स्वामी जय हो, जय हो, जय हो स्वामी घरपालू जयालू करना के तुम सागर परशन दिखा के साइअपने शरन में लो ओ मेरे साइ धरशन तुम मुझको दो फरदो मेरी छोली धुम अपनी हाथों से साइ साइ जय हो, जय हो, जय हो स्वामी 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 जय हो, जय हो पाप पुन्य जगत के दो रंग तरने ही होता है साई जब हो संग मन में तुम होते हो परपल साई उन गाने करता हूं अंतर यावी ए शृष्टी के तुम हो साई दुष्टों को दे दंड मेरे साई ये शृष्टी के तुम हो साई दुष्टों को दे दंड मेरे साई जय हो जय हो स्वामी जय हो साई दुष्टारों को दे दंड मेरे साई लवदों के तुम हो साई जय हो साई झाल झाल